शिवराज कैबिनेट की बैठक में देश के सबसे बड़े कानून धर्म स्वातंत्र्य विधेयक 2020 को मिली मंजूरी। विधेयक में 10 साल की सजा का प्रावधान, मददगारों को भी होगी अब सजा। मध्य प्रदेश विधानसभा सत्र को लेकर होने वाली सर्वदलीय बैठक स्थगित, अब रविवार को होगी। कांग्रेस ने बताया बीजेपी की साजिश। आज से बीजेपी जिला अध्यक्षों का प्रशिक्षण शिविर 26 से 27 दिसंबर को होगा प्रशिक्षण शिविर। प्रदेश प्रभारी मुरलीधर राव देंगे टिप्स। सीहोर में हो रहे शिविर में सीएम शिवराज सिंधिया शामिल। छत्तीसगढ़ के सीजी बोर्ड पाठ्यक्रम में बदलाव, सातवीं के छात्र राजीव गांधी की जीवनी पढ़ेंगे, नौवीं के छात्र जानेंगे जम्मू कश्मीर का नक्शा। और उज्जैन के बेगमबाग इलाके में पत्थरबाजों के मकान प्रशासन ने हटाए, एक ही समुदाय के लोग हुए एकत्रित, क्षेत्र में तनाव बढ़ा, पुलिस फोर्स दे रही समझाइश। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का डीएनएन में और मैं हूँ आपके साथ ऋतु भंडारी। और BLLETIN की शुरुआत उस वक्त की बड़ी खबर से, जहाँ तीन बजे होने वाली सर्वदलीय बैठक अब टल चुकी है। विधानसभा सत्र को लेकर यह बैठक होनी थी। प्रोटेम स्पीकर रामेश्वर शर्मा ने इस बैठक को बुलाया था, जहाँ कोरोना के दौरान सत्र के संचालन पर चर्चा भी होनी थी। अब यह बैठक टल गई है और 28 दिसंबर से शुरू हो रहा है विधानसभा का शीतकालीन सत्र, जिसको लेकर प्रोटेम स्पीकर रामेश्वर शर्मा ने इस बैठक को दोपहर तीन बजे आयोजित किया गया था। इस बैठक को बुलाया था, जो कि अब टल चुकी है। कोरोना के दौरान सत्र के संचालन पर इस बैठक में चर्चा होनी थी। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं भोपाल से, जहाँ विधानसभा सत्र को लेकर होने वाली सर्वदलीय बैठक टल चुकी है। प्रोटेम स्पीकर रामेश्वर शर्मा ने दोपहर तीन बजे बैठक बुलाई थी, जो कि अब से थोड़ी ही देर बाद शुरू होने वाली थी, फिलहाल टल चुकी है। कोरोना के दौरान सत्र के संचालन पर चर्चा होनी थी। 28 दिसंबर से शुरू हो रहा है विधानसभा का शीतकालीन सत्र। ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ संवाददाता अनन्या चतुर्वेदी फोन लाइन पर जुड़ गई है। अनन्या, सर्वदलीय बैठक फिलहाल टल चुकी है, वजह क्या कुछ बताई जा रही है?
देखिए तो यहाँ पे सर्वदलीय बैठक की बात की जाए तो इसके टालने के जो कारण है उनके कयास लगाए जा रहे हैं कि अभी तक कारण स्पष्ट नहीं है, लेकिन कयास लगाए जा रहे हैं कि बीजेपी का प्रशिक्षण शिविर आज सीहोर में है और इसी वजह से जो बड़े नेता हैं, तमाम नेता जो है उसमें व्यस्त रहेंगे, इसीलिए आज जो है सर्वदलीय बैठक को टाल दिया गया है। आज प्रोटेम स्पीकर रामेश्वर शर्मा ने तीन बजे तक सर्वदलीय सर्वदलीय बैठक जो है वो बुलाई थी, लेकिन अभी उसे टाल दिया गया है और ये बैठक हो सकता है कि कल तक ये प्रशिक्षण शिविर चले, इसलिए कल शाम तक जब ये प्रशिक्षण शिविर खत्म हो जाएगा उसके बाद हो सकता है कि कल ये जो बैठक है उसे फिर बुलाया जाए और रामेश्वर शर्मा जो है इस बैठक की अध्यक्षता करेंगे। आपको बता दें कि अट्ठाईस सितंबर से विधानसभा सत्र है और उसके ऊपर भी कई सारी चीजें जो है बीच में आ रही है, यानी कि अगर बात की जाए यहाँ पर कोरोना की जो बात की जाए तो कोरोना के कई सारे मरीज जो है विधानसभा में निकले हैं, तो उसको लेकर भी चर्चा हो सकती है।
बिल्कुल अनन्या, तमाम मुद्दों को लेकर इस बैठक में चर्चा होनी थी। प्रोटेम स्पीकर ने आपसे थोड़ी ही देर बाद बुलाई थी, फिलहाल तो टल गई, लेकिन अब कांग्रेस इसे बीजेपी की साजिश बता रही है। क्या इस पर किसी भी तरह की कोई प्रतिक्रिया यहाँ निकलकर सामने आई है?
अगर तो यहाँ पे बात की जाए प्रतिक्रिया की तो कांग्रेस का कहना है कि बीजेपी जो है वो षड्यंत्र कर रही है, विधायकों को और जिस नेता को उनकी आवाज दबाने की कोशिश कर रही है। वहीं अगर बात यहाँ पर की जाए विधानसभा के मुद्दों की तो कई सारे मुद्दे जो हैं इस बार आने थे, लेकिन कोरोना की वजह से, वजह कोरोना बताई जा रही है कि विधानसभा में 25 से 26 लोग, जो 34 लोग हैं वो कोरोना पॉजिटिव आए हैं वहाँ के कर्मचारी, और शाम तक एक और रिपोर्ट मांगी गई है, यानी कि विधायकों की रिपोर्ट मांगी गई है। अगर उसमें भी कोरोना पॉजिटिव निकलते हैं तो हो सकता है कि विधानसभा का सत्र जो है वो छोटा कर दिया जाए। इसको लेकर फिलहाल असमंजस का दौर है, इसीलिए विधानसभा का जो सत्र है उसके ऊपर अभी फिलहाल चर्चा, चर्चा होना बाकी है। और साथ ही बात अगर यहाँ पर की जाए कि जो सर्वदलीय बैठक है उस पर भी इसी मुद्दे पर चर्चा होनी थी, तो उसी ये भी कारण बताया जा रहा है कि शायद इसीलिए बैठक जो है थोड़ी देर के लिए स्थगित कर दी गई है। शाम तक एक रिपोर्ट और आएगी, उसमें सभी की कोरोना रिपोर्ट जो है वो आ जाएगी और उसके बाद अगर फैसला आता है तो कल शाम को सर्वदलीय बैठक जो है प्रोटेम स्पीकर रामेश्वर शर्मा एक बार फिर बुलाएंगे।
चलिए अनन्या, तमाम जानकारी देने के लिए आपका बहुत शुक्रिया। तो बड़ी खबर आपको बता रहे थे, जहां आपसे थोड़ी ही देर बाद सर्वदलीय बैठक होनी थी, जो कि प्रोटेम स्पीकर रामेश्वर शर्मा ने दोपहर तीन बजे बुलाई थी, वो फिलहाल टल चुकी है और अब ऐसे में ये बैठक रविवार को होगी। वजह फिलहाल प्रशिक्षण शिविर बीजेपी का बताया जा रहा है, क्योंकि जो तमाम दिग्गज है वो प्रशिक्षण शिविर में व्यस्त हैं, जिसके चलते इस बैठक को टाल दिया गया। लेकिन अब कांग्रेस ने इसको बीजेपी की साजिश बताया। फिलहाल किसी भी तरह की कोई प्रतिक्रिया निकलकर सामने नहीं आई। अब देखने वाली बात होगी कि आगे इस पूरे मामले को किस तरह से लिया जाता है। इस बीच एक और बड़ी खबर का रुख करते हैं जो कि पखांजूर से मिल रही है, जहां आपको बताते चलें कि बीएसएफ कैंप के विरोध में जनप्रतिनिधि करका घाट के ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, पखांजूर से बीएसएफ कैंप के विरोध में जनप्रतिनिधि करका घाट और तुमीर घाट में लगा है कैंप। कैंप नहीं हटाने पर सामूहिक इस्तीफा देने का निर्णय बीएसएफ के जवानों ने यहां पर लिया है। बड़ी खबर पखांजूर से, तो आपको बता दें करका घाट और तुमिर घाट में कैंप लगा हुआ है, जहां नहीं हटाने पर सामूहिक इस्तीफा देने का निर्णय जनप्रतिनिधियों ने लिया है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं और तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं। जन जन चौपाल लगाई गई और इस दौरान सरपंच और प्रतिनिधि की तरफ से यहां पर ये निर्णय लिया गया है। ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ संवाददाता विप्लव कुंडू फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। विप्लव, पूरा मामला समझना चाहेंगे पहले तो।
मैं चाहता हूँ यहाँ जो करका घाट और तुमरी घाट में बीएसएफ कैंप लगाया गया है, जिसको विरोध में ग्रामीणों ने उसी जगह पे पहले तीन दिन धरना प्रदर्शन किए थे। उसके बाद सरकार शासन को दो दिन का अल्टीमेटम दिया था कि यहाँ से हमारा देवस्थल है, यहाँ से बीएसएफ कैंप को हटाया जाए। उसके बाद भी जब नहीं हटा तो पूरा तिरासी गाँव वाले ने 103 गाँव वाले के ने आके पखांजूर में धरना प्रदर्शन जारी किए और आज यहाँ बीएसएफ कैंप के विरोध में 18 गाँव के सरपंच ने भी इस्तीफा दे चुके हैं।
विप्लव, अगर बात की जाए तो कैंप तो पहले से लगा था, इसे हटाया क्यों जा रहा है? क्योंकि कैंप अगर लगाया बीएसएफ की तरफ से है तो कहीं ना कहीं इसकी परमिशन तो पहले ही उनको अलॉट हो चुकी होगी।
नहीं, देखिए, वहाँ के गाँव का गायता जो मुखिया, उनका कहना है जैसे बीएसएफ कैंप लगा है उसके लिए हमारा कुछ ये नहीं है, लेकिन हमारा देवस्थल पर लगाया है जो कि गाँव के मुखिया गायता किसी से भी बिना पूछे वहाँ पे लगा दिया गया है, तो हमारा देवस्थल को खाली कर दिया जाए और कहीं भी दूसरा जगह पे लगाया जाए, तो इसके लिए उनका कोई ये नहीं है। इसी बात को लेकर इन लोग धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। जी।
जी चलिए विप्लव, आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत शुक्रिया। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं पखांजूर से, जहाँ बीएसएफ की तरफ से कैंप लगाया गया था और उस कैंप में आपको बता दें कि जनप्रतिनिधियों ने इस्तीफा देने का यहाँ निर्णय लिया है। करका घाट, तुमीर घाट में ये कैंप लगा था। कैंप नहीं हटने पर सामूहिक इस्तीफा देने की देने का निर्णय लिया गया है। बड़ी खबर और तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं जहां इस तरह का निर्णय लिया गया। तो बड़ी खबर, बीएसएफ कैंप के विरोध में अब जनप्रतिनिधि मैदान में उतर आए। करकाघाट, तुमीर घाट में कैंप लगा था बीएसएफ का, जहां लगातार जनप्रतिनिधियों की तरफ से कैंप को हटाने की बात कही जा रही थी और कैंप नहीं हटाने पर हटने पर सामूहिक इस्तीफा देने का यहां जनप्रतिनिधियों की तरफ से निर्णय लिया गया। और ये तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं, जहां तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरह जन चौपाल लगाई गई और यहां पर जनप्रतिनिधियों के इस बीच एक और बड़ी खबर का रुख करते हैं जो कि छत्तीसगढ़ से मिल रही है, जहां आपको बता दें कि अब सीजी बोर्ड पाठ्यक्रम में बदलाव हुआ है। सातवीं के छात्र राजीव गांधी की जीवनी अब पढ़ेंगे, नौवीं के छात्र जानेंगे जम्मू कश्मीर का नक्शा।
बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, छत्तीसगढ़ के सीजी बोर्ड पाठ्यक्रम में एक बड़ा बदलाव हुआ। सातवीं के छात्र राजीव गांधी की जीवनी अब पढ़ेंगे, नौवीं के छात्र अब जम्मू कश्मीर का नक्शा जानेंगे। सीबीएसई बोर्ड ने इस पर बदलाव किया है और हमारे साथ ज्यादा जानकारी के लिए संवाददाता निधि प्रसाद फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। निधि, छत्तीसगढ़ के सीजी बोर्ड पाठ्यक्रम में इस तरह का बदलाव आगे जाकर कितना ये कारगर साबित होता हुआ नजर आएगा?
जी बिल्कुल, मुख्य तौर पर अगर बात की जाए तो निश्चित रूप से राजीव गांधी की जो जीवनी है उसे अब छत्तीसगढ़ के जो बोर्ड परीक्षा है सीजी बोर्ड, उसमें शामिल किया गया है। यानी कि सातवीं के जो छात्र हैं अब उनकी जीवनी एक पाठ्यक्रम के हिसाब से पढ़ेंगे। और इसके अलावा अगर बात की जाए तो जम्मू कश्मीर का नक्शा भी जो है इसमें वो शामिल किया गया है। मुख्य तौर पर जो छत्तीसगढ़ का मूल उद्देश्य है, जिस तरह से लगातार हम ये भी देखते हैं कि राज्य सरकार जो है वो भी कांग्रेस की है, तो कहीं ना कहीं उनका मुख्य उद्देश्य ये बिल्कुल नजर आता है कि किस तरह से यहाँ के जो बच्चे हैं या यहाँ के धरातल से बच्चे राजीव गांधी की जो जीवनी है उन्होंने किस तरह से क्या किया, सारी चीजों को पढ़े। इसके लिए अब सीजी बोर्ड में राजीव गांधी की जीवनी का पूरा जिक्र किया जाएगा, उसे एक पूरा पूरा का पूरा पाठ के रूप में उसे पढ़ाया जाएगा। तो मुख्य तौर पर इसे पढ़ने के पश्चात जो बच्चे हैं जो इसे पढ़ेंगे उनको जो राजीव गांधी हैं उनकी जीवनी में उन्होंने किस तरह से संघर्ष किया, किस तरह से राजनीति में वो आगे बढ़े और किस तरह से बाकी चीजें की, ये सारी तमाम चीजें उसमें शामिल रहेंगी और बच्चों को वो पढ़कर पूर्ण रूप से राजीव गांधी के बारे में जानकारी हो पाएगी कि आखिरकार उनकी पूरे प्रदेश में क्या महत्व।
अब बिल्कुल निधि, ये कहीं ना कहीं एक अच्छा कदम भी साबित हो सकता है, क्योंकि इतिहास के बारे में अगर बच्चों को यहाँ पहले से ही पढ़ाया जा रहा है, जो कि आजकल आज के टाइम पर देखा जा रहा है कि ये सब चीजों से कहीं ना कहीं कोसों दूर बच्चे होते हुए नजर आ रहे हैं। फिलहाल निधि, आप हमारे साथ जुड़ी, तमाम जानकारी दी, उसके लिए आपका बहुत शुक्रिया। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं छत्तीसगढ़ के अब सीजी बोर्ड पाठ्यक्रम में एक बड़ा बदलाव हुआ। सातवीं के छात्र राजीव गांधी की अब जीवनी पढ़ सकेंगे, जो कि एक अच्छा कदम है। नौवीं के छात्र अब जम्मू कश्मीर का नक्शा भी जान सकेंगे। फिलहाल वक्त एक छोटे से ब्रेक का, जल्द हाजिर होंगे। ब्रेक के बाद आप सभी का फिर से स्वागत है और रुख करते हैं एक बड़ी खबर का जो कि उज्जैन से मिल रही है। उज्जैन के बेगमबाग इलाके में पत्थरबाजों के मकान प्रशासन ने ढहा दिए हैं। एक ही समुदाय के लोग एकत्रित हुए, क्षेत्र में तनाव बढ़ चुका है, जहां पुलिस फोर्स समझाइश दे रही है। बड़ी खबर उज्जैन से, बेगमबाग इलाके में तनाव की स्थिति बन गई है। पत्थरबाजों का मकान अब तोड़ने के लिए निगम का अमला पहुंच चुका है। मकान तोड़ने की कार्रवाई के दौरान तनाव की स्थिति बनी। तो आपको बता दें कि अभी हाल ही में पत्थरबाजों ने यहाँ पर पत्थरबाजी की गई थी, जिसका मकान तोड़ने के लिए अब निगम का अमला भी पहुंचा। और ऐसे में फोन लाइन पर हमारे साथ राहुल राठौर संवाददाता जुड़ गए हैं। और राहुल, लगातार हम भी देख रहे हैं जिस तरह से सीएम शिवराज सिंह चौहान का यहाँ एक्शन मोड नजर आया कि माफियाओं और गुंडे बदमाशों को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, और ऐसे में उज्जैन में लगातार कार्रवाई हो रही है, जिसके चलते एक और कार्रवाई, किस तरह की अपडेट?
तो स्पष्ट कर दूँ कि ये गुंडे माफियाओं के तहत जो कार्रवाई हो रही है उससे हटकर ये कार्रवाई थी। ये महाकाल मंदिर परिसर को लेकर जो निर्माण कार्य होने वाले हैं 500 मीटर क्षेत्र में, उस दायरे में ये मकान तो आ ही रहे थे, लेकिन कल जो रैली निकल रही थी राम मंदिर अयोध्या को लेकर और एक विशेष समुदाय द्वारा जो पथराव किया गया था, तो जो आज मकान टूटे हैं उनकी पहचान हुई है और उनके मकानों को आज निगम की टीम ने ध्वस्त किया है।
चलिए राहुल, तमाम जानकारी देने के लिए शुक्रिया। तो बड़ी खबर आपको उज्जैन से बता रहे थे, उज्जैन के बेगमबाग इलाके में पत्थरबाजों के मकान प्रशासन ने ढहा दिए हैं। एक ही समुदाय के लोग एकत्रित हुए, क्षेत्र में तनाव अब बढ़ चुका है। इस कार्रवाई को देखकर पुलिस फोर्स समझाइश भी यहाँ दे रहे हैं। तो आपको बता दें कि उज्जैन में अभी हाल ही में यहाँ पर पत्थरबाजी की गई थी एक रैली के दौरान, जहां मोर्चे के मोर्चे पर पत्थरबाजी की गई थी, जिसके चलते उज्जैन के बेगमबाग इलाके में पत्थरबाजी के मकान अब प्रशासन ने ढहा दिए हैं। निगम अमला मौके पर पहुंचा, एक ही समुदाय के लोग एकत्रित हुए और क्षेत्र में अब तनाव की स्थिति यहां पैदा हो गई है, जहां पुलिस फोर्स समझाइश दे रही है। और आपको बता दें कि जिस रैली में पत्थरबाजी की गई थी वो वो रैली अयोध्या राम मंदिर के निर्माण के लिए चंदा मांगा जा रहा था, जिसके चलते एक विशेष समुदाय ने यहाँ पर पत्थरबाजी की। और ये तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं जो पत्थरबाजी और इस दौरान की गई, जिसके लिए आज निगम का अमला मौके पर पहुंचा और पत्थरबाजी जिन लोगों ने की थी उनके मकान को ढहाने का काम यहाँ प्रशासन अमले की तरफ से किया गया है। आप तो तस्वीरों में देख सकते हैं कि सूचना मिलते ही यहाँ पर प्रशासन का अमला भी पहुंचा, पुलिस भी मौके पर पहुंची, जहां पुलिस लगातार समझाइश देने की कोशिश में जुटी हुई है। एक और बड़ी खबर का रुख रुख करते हैं, जहां मल्हारगढ़ से मिल रही है। हाई टेंशन लाइन की चपेट में ट्रक ड्राइवर आया, करंट लगने से ट्रक ड्राइवर की मौके पर ही मौत हो गई। ट्रक की छत पर सफाई करते समय ये करंट ट्रक ड्राइवर को लगा। मल्हारगढ़ क्षेत्र के बरखेड़ा देव डुंगरी का ये पूरा मामला बताया जा रहा है और ये तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं, जहां ट्रक ड्राइवर के शव को फ़िलहाल वहाँ मौके से निकाला जा रहा है और ऐसे में लगातार यहाँ प्रयास किया जा रहा है कि किस तरह से आगे अस्पताल ले जाया जाएगा और सूचना मिलते ही यहाँ पुलिस का अमला भी पहुँचा और आगे पूरे मामले की जाँच और तहकीकात में जुड़ गया है। और मल्हार, मल्हारगढ़ की तस्वीरें हाई टेंशन लाइन की चपेट में ट्रक ड्राइवर आया। करंट लगने से ट्रक ड्राइवर की मौके पर मौत हो गई। ट्रक की छत पर सफ़ाई करते समय करंट लगा, जहाँ मल्हारगढ़ क्षेत्र के बरखेड़ा देव डुंगरी का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। तो मल्हारगढ़ की तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। हाई टेंशन लाइन की चपेट में एक ट्रक ड्राइवर आ गया। आपको बता दें कि करंट लगने से ट्रक ड्राइवर की मौके पर ही मौत हो गई। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि उसके शव को छत से निकाला जा रहा है और ऐसे में अस्पताल यहाँ ले जाया जाएगा, जहाँ शव का पोस्टमार्टम होगा। तो बरखेड़ा देव डुंगरी में 11000 वोल्टेज लाइट की चपेट में ट्रक ड्राइवर की मौत हो गई है। बताया जा रहा है कि ट्रक ड्राइवर गाड़ी के ऊपर चढ़कर झाड़ू से सफ़ाई करने के लिए गया हुआ था, जहाँ वो हाई वोल्टेज में अपनी ओर चपेट में ले लिया। ड्राइवर की मौके पर ही मौत हो गई। नागदा से ये गाड़ी ईंट भरकर आई थी, जहाँ मृतक का नाम जमील बताया जा रहा है और इसके साथ ही निवासी नागदा का ही बताया जा रहा है। चलिए अब रुक करते हैं अगली खबर का, जहाँ टीकमगढ़ में पुलिसकर्मियों और युवक के बीच झड़प हो गई है। रोको टोको अभियान यहाँ पर जारी था, जिसके चलते यहाँ झड़प हो गई। आरक्षक और युवक के बीच झूमा झटकी हुई। कोतवाली थाना क्षेत्र के अस्पताल चौराहे की ये पूरी घटना बताई जा रही है और ये तस्वीरें भी आपको टीकमगढ़ की दिखा रहे हैं। ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ संवाददाता आमिर खान फोन लाइन पर जुड़ गए। आमिर, फिलहाल रोको टोको अभियान को लेकर यहाँ जिस तरह से झूमा झटकी हुई है, वजह क्या कुछ बताई जा रही है?
देखिए ऋतु, सरकार के निर्देशन में तमाम जिले जिलों में जो है रोको टोको अभियान चलाया जा रहा है। टीकमगढ़ जिले में भी इस अभियान पर जोर दिया जा रहा है। रोजाना जो है शहर के विभिन्न स्थानों पर रोको टोको अभियान के तहत मास्क की चेकिंग की जाती है। आज इसी दौरान जब अस्पताल चौराहे पर एक युवक अपनी बाइक से एक महिला को लेकर आ रहा था, उसी दौरान वो मास्क नहीं लगाया था। पुलिस ने उसे रोका। कांस्टेबल ने जब उससे पूछा कि मास्क क्यों नहीं लगाए हुए हैं आप, तो इस चीज का उसने विरोध कर दिया और वहां पे उसने पुलिस से पहले तो बदतमीजी की, इसके बाद बाइक से उतरकर दोनों के बीच झड़प हुई। फिलहाल ये झड़प को देख वहाँ जो लोग मौजूद थे उन्होंने उन्हें शांत कराया और तो वो बाइक सवार जो है महिला को लेके वहाँ से निकल गया और पुलिस ने जो है वहाँ जो रोको टोको अभियान की चेकिंग चल रही थी उसे बंद कर दिया। ऋतु।
आमिर, ये तो अच्छा कदम है कि पुलिस रोको टोको अभियान के तहत यहाँ पर जो मास्क नहीं पहन रहे उन लोगों को जागरूक कर रही है, समझाइश दे रही है। उसके बाद भी, बावजूद भी यहाँ पुलिस कर्मियों को इस तरह से झूमा झटकी और इस तरह की तस्वीर निकलकर सामने आ रही है। पुलिस की तरफ से किस तरह की अभी कार्रवाई यहाँ पर की गई है?
हाँ देखिए ऋतु, ये बहुत अहम सवाल आपने किया है कि जो पुलिस है वो तो एक आपकी सुरक्षा के लिए तैनात होती है और कोई भी ऐसा अभियान होता हो, चाहे रोको टोको है या इत्यादि कोई भी अभियान हो, जिस तरीके से पुलिस जो है आपकी सेवा कर रही है, तो यहाँ लोगों को भी जागरूक होने की जरूरत है कि वो स्वयं के लिए नहीं, वो आपके लिए वहाँ खड़े हैं, मौजूद हैं।
बिल्कुल।
इसलिए आपको थोड़ा सम, समझदारी का परिचय देना है, वहाँ पेशेंस रखना है। अगर पुलिस आपको रोकती है, आपसे मास्क लगाने के लिए पूछती है, तो उनसे झड़प ना करके उनकी बात को ध्यान में रख के उसका पालन करना है। इसीलिए ये जुर्माना की जो कार्रवाई शुरू की गई थी उसका उद्देश्य भी यही था कि जो लोग मास्क नहीं लगाते हैं, अगर उनके खिलाफ चालानी कार्रवाई की जाएगी तो शायद वे मास्क लगाकर घूमने लगे। फिलहाल काफी लोग इसका पालन भी करते हैं, लेकिन चंद लोग ऐसे होते ही हैं जिनकी मानसिकता एक दूसरे रूप की रहती है, जो झगड़ने पर उतारू रहते हैं। वही घटनाक्रम यहाँ देखने को मिला। ऋतु।
चलिए आमिर, आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत शुक्रिया। तो बड़ी खबर आपको टीकमगढ़ से बता रहे हैं, जहाँ आरक्षक और पुलिसकर्मी, आपको बता दें कि पुलिसकर्मी और युवक के बीच में झूमा झटकी हो गई। रोको टोको अभियान के तहत पुलिसकर्मी यहाँ जो मास्क नहीं पहना था जिन्होंने, उनको यहाँ रोक रही थी और समझाइश दे रही थी, लेकिन जिन्होंने मास्क नहीं पहना वो ही यहाँ पुलिस से लड़ बैठे हैं। अब आगे पुलिस यहाँ कार्रवाई करने में जुटी हुई है। चलिए एक और यहाँ पर अगली खबर का रुख करते हैं। छतरपुर की खबर आपको बता रहे हैं। छतरपुर बमीठा थाना क्षेत्र के बसारी गाँव में घर के बाहर बैठे एक युवक के पैर पर कट्टे से गोली मार दी गई। घायल जगदीश रजक ने बताया कि वो शुक्रवार की रात अपने घर के बाहर मोहल्ले में बैठा हुआ था, तभी बंटी यादव आया और उसके बगल में बैठ गया और अचानक कट्टे से फायरिंग शुरू कर दी, जिससे जगदीश रजक घायल हो गया और घायल को जिला अस्पताल में भर्ती किया गया। तस्वीर आपको दिखा रहे हैं छतरपुर की। BLLETIN में फिलहाल इतना ही। आप बने रहिए डीएनएन के साथ। नमस्कार।